7 Best One-Shot Channels, जहां से आप One-Shot Lectures देखकर अपनी J-E के अंदर काफी ज़ादा help ले सकते हैं और ये resources आपके revision और आपके backlogs complete करने में बहुत help करेंगे तो बिना time waste करें वीडियो को start करते हैं तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि One-Shot Lectures होते क्या हैं तो अगर किसी को नहीं पता है One-Shot Lectures क्या होते हैं तो One-Shot Lectures basically ऐसे Lectures होते हैं एक chapter के जिन में एक ही वीडियो के अंदर पूरे के पूरे topics को समझाने की और complete कराने की कोशिश करी जाती है ये Lectures personally मैंने बहुत जादा यूज करे थे इनसे short notes भी बनाये थे अपने जिन्नोंने मेरे को revision के अंदर बहुत जादा help करी by the way अगर आप short notes की तलाश में हैं तो आप वो सभी short notes मेरे handwritten बनाये हुए पा सकते हैं free में by joining the telegram channel जिसका link आपको यहाँ पर और description में मिल जाएगा तो हाथ आप बात कर लेते हमारे 7 best channels की जहाँ पर से आप one-shot lectures पढ़ सकते हैं यार यह channel काफी अच्छा है बट यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक lecture तीन से चार घंटे का है और almost 30 to 35 videos आपको एक subject के अंदर देखनी पढ़ेंगी तो अगर जई मेंस 2023 की बात करें तो उसके लिए यह channel इतना आधा recommended नहीं रहेगा क्योंकि आप सारे lectures नहीं देख सकते हो कुछ भी कर लो 12-13 घंटे आप नहीं पढ़ पाओगे दिन में सिर्फ lectures के थूर और उसमें भी सिर्फ आपकी question practice नहीं हो पाएगी तो यहां से आपको अगर कोई lecture देखना है तो मैं कहूंगा particularly अगर किसी एक या दो chapter के lecture देखने है थोड़ा सा depth में जाके देखने है तो आप इस channel को recommend कर सकते हो नमग 6 पर बात कर लेते हैं जेई वाला मंजिल 2.0 badge की जो की YouTube के ओपर चल रहा है यहां पर आपको दिखेगा कि 8-9 गंटे के average lectures है फिर भी मैंने इसको unacademy atom से उपर रखा इसका particular reason यह है कि यहां पर आपको advanced तक की पूरी तयारी कराई जाती है तो अगर कोई ऐसा student है जो advanced oriented तयारी करना चाता है तो वो यहां से one shot lectures देख सकता है ऐसा नहीं होगा कि आपको कुछ भी knowledge prerequisite जरूरी होगी आप उस पूरे lecture के अंदर आप वो सारी knowledge ले सकते हो लेकिन वहीं अगर हम जेई मेंस के perspective से देखें आखरी के 30 दिनों में अब बात कर लेते हैं number 5 की जो की है पंकद सर chemistry का channel जहां से आप chemistry के one shot lectures देख सकते हो दो या एक घंटे का एक lecture होता है और physical, inorganic और organic chemistry तीनों की अलग-अलग playlists यहां पर available है और यह बहुत ही कमाल का channel हो सकता है अगर particularly किसी student को एक particular part of chemistry को strong करना है anyways अभी तुमारे पास बहुत अच्छा मौका है सारे channels के link आपको description के अंदर मिल जाएंगे तो चिंता की कोई बात नहीं है अभी जाकर आप lectures देखना start कर सकते हैं अब बात कर लेते हैं number 4 की जो की हमारी है math on go की paper forward ना है series यह series यार maths के लिए particularly है और 90 minutes का एक chapter होने वाला है जिसमें आपको पूरा chapter पूरी तरह से पढ़ा दिया जाएगा revise करा दिया जाएगा basically यहां पर बात यह है अगर किसी भी student को NCRT आती है न math की तो वो in lectures का बहुत जादा help ले सकता है और फाइदा उठा सकता है यहां पर बहुत सारे questions आपको relevant solve कराये जाते हैं main से related तो उसमें आपको बहुत जादा फाइदा होने वाला है तो अगर कोई math oriented student है तो आप math on go के channel को follow कर सकते हैं और अगर कोई student math on go की test series लेने के बारे में सोच रहा है तो आप code use कर सकते हैं हिमांशू जिससे आपको 2000 rupees off मिल जाएगा उनकी test series पर दिंक में description में दे दूँगा आप जाकर वहां से जरूर purchase करें अब बात कर लेते हैं अपने number 3 की जो की है यार physics galaxy का channel जहां से आप आशी शरोर सर की J revision checklist देख सकते हैं यह बहुत ही कमाल की checklist है physics के लिए जो भी students तैयारी कर रहे हैं आपको 11 और 12 दोनों की अलग-अलग playlist मिल देगी तो अगर किसी student की 11th week है वो 11th वाली playlist को पूरा देख सकता है और अगर किसी की 12th week है तो वो 12th वाली playlist को पूरा देख सकता है बहुत ही अच्छे questions sir solve कराते हैं इस playlist के अंदर और बहुत अच्छे से concept बनाते हैं और आशी शरोरा सर से अच्छा I don't think physics का कोई अच्छा जो better लगता है आप वहां से follow करें आप एक lecture किसी एक channel का देखें और start करें अपनी preparation अगर आपको रिदम समझाती है teacher का पढ़ाना समझाता है आपको अच्छा लगता है तभी आप उसको पूरी तरह से follow करें वरना आपके पास बहुत सारे options है जो कि मैंने यहां पर दे दिय है तो ऐसा कुछ नहीं है कि आपने अगर physics का mechanics आपने आशी शरौर सर से पढ़ लिया तो आप जो electrostatics है वो कहीं और से नहीं पढ़ सकते हैं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है बट अगर एक चीज़ स्टार्ट करें एक जगे से तो उसको complete करने की कोशिश करें नंबर टू क और अगर आप इनके lectures प्लेलेस पूरी देख लेते हो आपको बहुत जादा फायदा होने वाले खासकर उन जैसे topics की जैसे की AC circuits है या EM waves है ऐसे जो topics है जो particularly depend नहीं करते इधर उधर कहीं से तो उसके बारे में आपको सब कुछ पढ़ा भी दिया जाता है और बहुत सारे questions भ आपको देखना चाहिए है वहाँ से जाके आपको बहुत जादा फायदा देखेगा और organic के अंदर जैसे दिमाग चलाना सीखना होता है students को जो की मेरा बहुत नहीं चलता था तो विनीत खतरी सर की पूरी playlist देखके वो दिमाग चलाना मैं सीख गया था organic के अंदर and advanced के ने number one की और यहाँ पर मैं थोड़ा सा बायस हूं because यह है VMC यानि विद्यामंदिर क्लास की revision playlist यार यह 2020 में revision playlist जैई मेंस की upload हुई थी यह मेरी ही coaching थी विद्यामंदिर क्लास जहां से मैंने तयारी करी थी और इन लोगों ने online वैसे यह लोग नहीं upload करते पढ़ाने का इतन और आप बहुत अच्छे lectures यहां से देख सकते हैं और इसके अंदर पूरा concept आपको पढ़ाये जाता है सारे formulas पढ़ाये जाते हैं इस lectures के थूरू आप बहुत अच्छे short notes बना सकते हैं and guys यहाँ पर आपको सारे PYQs उस साल से पहले तक के यानि कि 2017, 2018, 2019 तक के आपको कराये करनी है, questions आपको खुद से solve करने है, एक बार अपरोच आ जाती है अगर solve करनेगी तो आप कोई भी questions solve कर लोगे, तो I hope यह सातों के सातों चैनल आपको पसंद नाइंगे, आपको recommendations अच्छी लगेंगी और अगर ऐसा कोई channel है जो आपको लगता है मैंने miss कर दिया है, then let me know in the comment section below, I am very very open to any suggestions, or guys, कोई भी मुझे इस तरह सी यह मत कहना, कि यह channel नहीं बताया, वो नहीं बताया, it's based on personal experience and choices, हो सकता है, आप कोई बहुत अच्छा channel ऐसा जानते हो, जिसके बारे मैं नहीं जानता, तो उसको share करो दोस्तों के साथ, यार, knowledge share करने से ही बढ़ती है, ठीक है, तो कभी ऐसा नहीं सोचना, कि यार, मैं इसको कोई resource बता दूगा, या कोई help कर दूगा, तो यह तो मिर से आगे निकल जाएगा, नहीं निकलेगा, ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है, जितना आप दूसरों को help करते हो, आप खुद सीखते हो, ठीक है, तो ऐसे ही सीखते रह है, और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और अगर शॉट नोट्स हमारे चाहिए, सारे में, फ्री में, तो आप टेलिग्राम चैनल को अभी के अभी जॉइन करें, और आप धेर सारी मेंटरिंग परसनल आपको मिलती रहेगी, and guys, all the best for your exam, and keep working hard.